दुनिया की ऐसी तीन चीजें जिसमें भारत पूरी तरह से AatmaNirbhar है। पहले आता है मेडिसिन, दवाइयां यानी जेनेरिक ड्रग। भारत वर्ल्ड का लार्जेस्ट जेनेरिक ड्रग मैन्युफैक्चरर है। जिन लोगों को भारतीय दवा पर भरोसा नहीं, वो ये बात जान ले कि भारत एचआईवी से लेकर कैंसर जैसी तमाम खतरनाक बीमारियों के लिए पूरी दुनिया के मुकाबले काफी सस्ती दवा बनाता है। इसलिए डेवलप कंट्री रशिया भी अब भारत से मेडिसिन की डिमांड कर रहा है। इसमें कोई शक नहीं कि आने वाले 25 साल में हमारे देश को फार्मा सेक्टर कहा जाएगा। फिर space मिशन। भारत ने space tech के मामले में भी झंडे गाड़ रखे हैं, जैसे फिलहाल में होने वाला ISRO का गगनयान प्रोग्राम। इसके द्वारा इंडियन एस्ट्रोनॉट space वॉक करने वाले हैं, जिसकी टेस्टिंग पूरी कर ली गई है। इससे पहले भी भारत ने 2014 में मिशन मंगल को केवल चौहत्तर मिलियन डॉलर्स में पूरा करके दुनिया को सकते में डाल दिया। और space मिशन के मामले में भारत पूरी तरह खुद के technology पर निर्भर है। डिजिटल पेमेंट। डिजिटल पेमेंट मतलब ऑनलाइन पेमेंट के मामले में भारत ने अमेरिका, चाइना और साउथ कोरिया जैसे देशों को पीछे छोड़ दिया है। साल 2013-14 तक भारत में डिजिटल पेमेंट महज 220 करोड़ का ही हुआ था, लेकिन 2020-21 में भारत ने सबको पीछे छोड़ते हुए पाँच करोड़ रुपए का ट्रांजैक्शन किया है। यहां तक भारत की यूपीआई technology को दुनिया के कई देशों जैसे सिंगापुर, नेपाल, सऊदी अरब ने हमसे ही लिया है। और एक मजेदार बात बताऊं तो अब भारत दुनिया का सबसे बड़ा डिजिटल पेमेंट इकोसिस्टम बन गया है।